हेलो फ्रेंड्स मेरा नमनुपमा 14 और आइस्ट्रेल में आपका स्वागत है तो चलिए फ्रेंड्स आज में आपको बता रही हूँ कि हमारी कोहनी पे जो कालपन हो जाता है हमारी गर्दन पे कालपन हो जाता है एंकल पे हमारे कालपन होता है तो body पे अगर हमारे कहीं पर भी काला पन है तो उसको हम कैसे naturally सही कर सकते हैं फ्रेंड से बहुत ही easy remedy है लेकिन बहुत ही ज़्यादा effective है आप इसको जरूर try करेगा और अगर आपको मेरा वीडियो पसंदा है तो like करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा और मेरी वीडियो को अब share भी जरूर में कीजिएगा तो चलिए जल्दी से देख लेते हैं हम इस remedy को किस तरीके से तहियार करेंगे तो चलिए friends start करते हैं उसके लिए हम सबसे पहले ये चावल का आटा लेंगे friends हम घर में ये चावल को पिरिश सकते हैं चावल के अंदर बहुत ही बढ़िया नैचुरी ब्रीचिंग एजेंट्स होते हैं जो हमारी स्किन को नैचुरी क्रीन करते हैं और इसके साथ साथी इसके अंदर वाइटनिंग प्रॉपर्टीज भी होती हैं इसमें हम ये थोड़ी सी हल्दी मिक्स करेंगे और इसमें हम थोड़ा सा ये बेसर मिक्स करेंगे पर इन सब को जो हम घोलेंगे वो इसमें हम सिर्फ ये नीम्भू लेंगे ये आदे नीम्भू में हम इन तीनों को मिक्स करेंगे फिर्ट्स ये नीमू बहुत ही बढ़िया काम करता है हमारे skin की whitening और brightening में कहीं पर भी हमारे skin पर काला बन है तो नीमू इसको बहुत अच्छी तरीके से साफ करता है तो इसको हम सिर्फ नीमू में mix करेंगे इस तरीके से नीमू इसमें निचोड लेंगे पर इस नीमू को हम फैकेंगे नहीं इस नीमू की छिलके से ही हम रब करेंगे solution को यह हमने जो remedy तयार करी है इसको हम थोड़ा सा नीमू के छिलके पर ही लेंगे और अपनी कोहनी पर या जहां पर भी हमारा काला पन है उसको हम पहले पानी से अच्छी तरीके से साफ कर लेंगे फिर इसको 5-10 मिनट इस तरीके से गोल-गोल रब करते रहेंगे अच्छी तरीके से हम इसे रब करेंगे ताकि हमारे स्खिन के अंदर जाना जाए ये बहुत अच्छी तरीके से रफ करने के बाद में हम इसको पांच मिनट के लिए इसी तरीके से छोड़ देंगे उसके बाद हम इसको वाश कर देंगे तो friends हमने इसको वाश कर लिया फ्रेंट से बहुत एफेक्टिव रेमेडिया हमारे कहीं पर भी कालपन है गर्दन पर भी कालपन है या एंकल पर और भी कहीं पर भी है तो सेम इसी तरीके से हम इसको रगड़ेंगे और उसके बाद हम इसको वाश कर लेंगे फ्रेंट से बहुत इफेक्टिव रेमेडिय आप इसको जरूर ड्राइ करिएगा अगर आपको मेरा वीडियो पसंदा है तो लाइक करना बिल्कुल भी मत बूलिएगा मेरी वीडियो को अपने फ्रेंट से एंट फैमिली के साथ में अपने वाटसाइप ग्रूप पे और फेस्बूक पे जरूर शेयर कीजिएगा और रॉयल्स चैनल को जर्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए उसके साथ जो बेल आइकन है फ्रेंट साब उसको भी जरूर प्रेस करिएगा ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो अप्लोड करूँगी तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगा तो हम बहुत ही जर्दी मिलते हैं एक और एकसाइटिंग वीडियो के साथ में जाने से पहले आप मुझे इंस्टागम पर जरूर फॉलो करिएगा वहाँ पर मैं सारी टेली अक्टिविटीज आपके साथ में शियर करती हूँ मेरे पर इस रॉयल स्टाइट को एपी पर जरूर लाइक करिएगा तो हम बहुत ही जर्दी मिलते हैं एक और एकसाइटिंग वीडियो के साथ में तब तक लव यू और बाए टे गुट केर आप योज सिर्द